प्यारे बच्चों, आज हम बात करेंगे क्लास टेंथ के गणित की ardhvaarshik Pariksha के लिए। तो यहाँ पर जो आपकी ardhvaarshik Pariksha होने वाली है उसके सिलेबस के अनुसार आप देख लीजिए कि आपका पेपर किस तरीके से आने वाला है। तो यहाँ पर आपका जो समय मिलेगा तीन घंटे पंद्रह मिनट वार्षिक परीक्षा के टाइम पे मिलेंगे, जिसमें से पंद्रह मिनट आपको पेपर पढ़ने के लिए दिए जाएँगे। और पूर्णांक जो पेपर का होगा वो सत्तर नंबर का होगा बच्चों। और इस पूर्णांक सत्तर में से बीस क्वेश्चन जो रहेंगे जो खंड आ के रहेंगे, और ये सभी बहुविकल्पी प्रश्न होंगे एक नंबर से लेकर के बीस नंबर तक के, और ओ एम आर उसके लिए दिया जाएगा आपको। उसमें आपको काले या नीले कलर के डार्ट पेन से गोला काला करके उसका आंसर देना है। साथ ही साथ जो खंड बा जो रहेगा वो डिस्क्रिप्टिव रहेगा, यानी वर्णनात्मक प्रश्न दिए रहेंगे उसमें, और उसमें भी पाँच प्रश्न होंगे और उसके अनुसार जो है आपको उन प्रश्नों को हल करना होगा। तो यहाँ पर चलिए बढ़ते हैं आगे प्रश्नों की ओर, देखते हैं किस प्रकार से हमारे प्रश्न आएँगे। खंड आ जो है वो बहुविकल्पीय प्रश्न है जो आपके सामने दिख रहे होंगे। तो इस प्रकार से यहाँ पर आपको जो बहुविकल्पीय प्रश्न दिख रहे हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ प्रश्न इधर हैं। इसके बाद नौ नंबर के प्रश्न से यहाँ पे आप इनको पढ़ सकते हैं। ये सभी इंपॉर्टेंट प्रश्न हैं, अच्छे से तैयार कर लीजिएगा, ये एग्जाम में आ सकते हैं आपके। और इस प्रकार से यहाँ पर जो है टोटल बीस प्रश्न जो रहेंगे वो जो, जो आपके बोर्ड एग्ज़ाम में आएँगे, जिनका आंसर जो है आपको ओ एम आर सीट पर देना होगा। तो ये उन्नीसवां क्वेश्चन हो गया और ये बीसवां क्वेश्चन हो गया। तो इस प्रकार से आपके जो है ये क्वेश्चंस रहेंगे, बीस क्वेश्चन जिसका आंसर आपको ओ एम आर सीट पर देना होगा। ओ एम आर सीट आपको दिख रही है, इसी तरीके से होगी बच्चों आपको, और इसके निर्देशों को भी आप पढ़ लीजिएगा। अब चलते हैं अपने खंड बा की ओर। खंड बा का पहला प्रश्न जो रहेगा वो आपका वर्णनात्मक ही रहेगा, और ये सभी प्रश्न वर्णनात्मक रहेंगे खंड बा के। इसमें पहला प्रश्न जो रहेगा बच्चों वो उसमें सभी खंड करने होंगे आपको, और ये सभी खंड बच्चों जो रहेंगे इसमें छह क्वेश्चन दिए रहेंगे और सभी प्रश्न दो दो नंबर के होंगे, और सभी प्रश्नों को इसमें आपको इनको हल करना होगा। बहुत ज़्यादा इसमें हल करने की ज़रूरत नहीं है, छोटे ही होंगे। इसके बाद दूसरा प्रश्न जो रहेगा उसमें से किन्हीं भी पांच खंडों को आपको हल करना होगा बच्चों, और इसमें ये सभी टोटल छः प्रश्न दिए रहेंगे जिसमें से पांच प्रश्नों को आपको हल करना होगा और चार चार नंबर के प्रश्न आपके आएँगे। नेक्स्ट बच्चों आप देखिए जो तीसरा प्रश्न है, और तीसरा चौथा और पांचवा, ये सभी प्रश्न जो रहेंगे, तीसरा चौथा और पांचवा प्रश्न बच्चों, ये सभी प्रश्न जो रहेंगे वो अथवा करके आएँगे, यानी कि उसमें या तो आप ऊपर वाला क्वेश्चन कर सकते हैं अथवा के बाद नीचे जो लिखा है क्वेश्चन उसमें से कोई एक क्वेश्चन चूज कर सकते हैं, कोई एक ही क्वेश्चन आपको करना होगा। ऐसा चौथे प्रश्न में, तीसरे प्रश्न में और पांचवें प्रश्न, इन सभी में होगा। टोटल मिला करके आपको जो है वो पांच क्वेश्चन दिए जाएँगे और यहाँ पर इनके अंक जो हैं वो छः छः नंबर निर्धारित किए गए हैं। तो इस प्रकार से half yearly exam के लिए ये आपका पेपर था, इसको आप तैयार कर सकते हैं।